समस्याओं का समाधान RishiChintan से। जब रुचि के अनुकूल काम नहीं मिलता तो काम करने का बिल्कुल मन नहीं करता। ऐसी स्थिति में क्या करना चाहिए? समाधान। अपने काम में रुचि अरुचि का प्रश्न उठाना अनुपयुक्त है। यह एक तरह से अपनी अकर्मण्यता और आलस्य को प्रोत्साहन देना है। मानव मन की यह विशेषता है कि वह जिस प्रकार के भावों से प्रभावित होता है वैसा ही बनता जाता है। काम में रुचि अरुचि का अभ्यस्त मन आगे चलकर ऐसा बन जाता है कि उसे किसी भी काम में रुचि नहीं रहती और उसे वह अधूरा छोड़ देता है। ऐसे व्यक्ति एक काम को हाथ में लेते हैं, नए नए काम आरंभ करते रहते हैं और थोड़े समय के बाद उससे भी अरुचि हो जाती है तो दूसरे में लगते हैं। तात्पर्य यह है कि वे किसी भी काम में दृढ़ स्थिर नहीं रह पाते। दूसरी ओर जब उपस्थित काम में हम प्रयत्नपूर्वक लग जाते हैं तो थोड़े समय में ही रुचि भी वैसी ही बन जाती है। इसलिए रुचि अरुचि का प्रश्न उठाना असंतुलित मनोभूमि का कारण है। आलस्य प्रमाद की प्रेरणा से ही मनुष्य इस तरह की मीन मेख निकालता रहता है। रुचि के अनुकूल काम मिलेगा यह भविष्य पर निर्भर है, किंतु जो आवश्यक और अनिवार्य है वह है अपने प्रत्येक काम से प्यार करना, उसमें रस लेना और बड़ी तन्मयता लगन के साथ उसे पूर्ण करना। पुस्तक समस्याओं का समाधान RishiChintan से, पृष्ठ 50। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, कमेंट करें और अपनों के साथ शेयर ज़रूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल RishiChintan को सब्सक्राइब भी कर लें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। धन्यवाद।